दोस्तों ये नोकरानी बहुत ही चालांकी से पैसा चुराती है पहले ये एक रबर लेती है और अपने पैरों में पहन लेती है और फिर पैसे को रबर में इस तरह चिपका लेती है पैसा चुराने के बाद फिर ये सोने का चैन लेती है और अपने पल्लू में बांध लेती है और फिर ऐसे चलती है जैसे इसके पैरों में चोट लगा है तभी इसकी मालकिन देखती है और पूसती है तुम ऐसे क्यों चल रही हो फिर यह नौकरानी कहती है मेरे पैरों में चोट लग गया है मुझे छुट्टी चाहिए और छुट्टी लेके वहाँ से जाने लगती है त उसका जीवन खुसियों से भर जाए तो जैसे ये नौकरानी चलती है तभी सोने का चैन गिर जाता है फिर इसकी मालकिन को सक होने लगता है फिर ये इसका चेकिंग करती है तो पता चलता है कि ये पैसा और सोने का चैन चुरा के भाग रही थी और ये नौकरानी पकड़ी जा प्रादी है